तो प्यारे बच्चों बहुत बहुत नमस्कार। आशा और उम्मीद फिर से यही है कि आप सब बहुत अच्छे हैं और अपने अपने घरों में सुरक्षित रहकर पढ़ाई कर रहे हैं। प्यारे बच्चों आज हम देखेंगे चैन रूल के श्रृंखला नियम के कुछ और क्वेश्चन, है ना बच्चों। एक्सरसाइज का फिफ्थ का सेकंड है ई पावर कॉट एक्स। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपको आने चाहिए। तो हल करके हम पहला काम क्या बोलेंगे बच्चों, पहला काम होता है हमारा, माना let e is equal to sorry let y is equal to e power root of cot x। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले दिमाग में तो हमें आना चाहिए कि d upon d x, e में क्या फार्मूला है, e power x होता है, e power x। जब e के स्थान पे x रहे तो e power x आता है, लेकिन इसका मतलब यह है कि e के बाद x होता है, है ना बच्चों। यहाँ पे e के बाद क्या है, x नहीं है, x के स्थान पे कुछ और है। तो प्यारे बच्चों x के स्थान पे जो है उसे हम क्या मानते हैं, t मानते हैं। तो बोलेंगे root of cot x is equal to t रखने पर, root of cot x is equal to t रखने पर, putting root cot x is equal to t, तो इसको हम ऐसा बोल सकते हैं कि t is equal to root cot x। अब हम बोलेंगे सिंस हमारे पास क्या है, y is equal to e power root of cot x है, है ना बच्चों। तो हम क्या करेंगे, तो y is equal to e power root of cot x को हमने t माना है, तो बच्चों हमने t कर दिया इसे। तो इसे t करने के बाद प्यारे बच्चों अब ये <clears throat> हमारे फार्मूले के फॉर्मेट में आ गया, जैसे e power x e power t मतलब सिंगल है। हमने बोला है x जो है या x के स्थान पे जो है, जैसे अभी t है उसका पावर भी वन होना चाहिए, उसका कोफिशिएंट भी वन होना चाहिए, मतलब उसकी घात भी एक हो और गुणांक भी एक हो, अब चल जाएगा। अब लिखेंगे बच्चों दोनों पक्षों का दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर, दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर, differentiating both side with respect to x, तो y का डिफरेंशिएशन बच्चों dy upon d x होता है। अवकलन करना मतलब d upon D x लगाना और फिर e power t कर दिया हमने। माइक चेक कर लें बच्चों, चालू है माइक, ठीक है ना। कभी कभार भूल जाता है तो फिर वो वीडियो आपको मिल नहीं पाता क्योंकि उसमें आवाज़ नहीं रहती है ना। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, d y upon d x is equal to, आगे हम बैलेंस करते हैं, आपको पता है बच्चों फंक्शन t में है तो डिफरेंशिएशन t में होना चाहिए, मतलब dx ना होके dt होना चाहिए। अगर नहीं हो तो हमें dt बनाना चाहिए। अब सही है, फंक्शन t में अवकलन t के सापेक्ष, लेकिन इस dt को बैलेंस करने के लिए ऊपर t dt का गुणा किया और अपॉन में ये वाला dx लगा दिया। यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि since we know that chain rule क्या होता है, dy upon d x is equal to dy upon d t into d t upon d x होता है। तो यहाँ से फिर is equal to, प्यारे बच्चों आपको पता है since we know that d upon d x e power x is equal to e power x होता है, तो d upon d t e power t क्या हो जाएगा, ई पावर टी हो जाएगा into d upon d x. अब इस t की वैल्यू पुट करेंगे बच्चों। t क्या माना था हमने, t माना था हमने root of cot x, root of cot x। ठीक है प्यारे बच्चों, तो अभी देखो तो अभी भी चैन रूल हमको लगाना पड़ेगा, क्योंकि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया है कि रूट रूट भी एक फंक्शन है। जिस तरीके से sine x, cos x, tan x, वैसे भी रूट एक्स, रूट का भी फार्मूला होता है one upon two root x. कब? जब x के स्थान पे x रहे, लेकिन रूट के अंदर x होना चाहिए, लेकिन cot x है, मतलब x के स्थान पे कुछ और है, मतलब अभी हमें और मानना पड़ेगा और टी रूल लगाना पड़ेगा प्यारे प्यारे बच्चों। तो यहाँ पे क्या बोल देंगे, e power T लगे रहने दो, फिर या तो फिर यहाँ बोले हम कि अब देखो हमें पता है कि d upon d x root x का फार्मूला होता है one upon two root x, और मैंने तो आपको बोला है कि आप तो d upon d x root का फार्मूला समझो वन अपॉन टू रूट, अंदर जो होगा रखते रहेंगे। ठीक है प्यारे बच्चों, तो कुल मिला के रूट एक्स होता है one upon two root x, मतलब जिस तरीके से साइन के बाद एक्स होना चाहिए, तब कॉस के बाद एक्स होना चाहिए, टेन के बाद एक्स होना चाहिए, ई की पावर एक्स होना चाहिए, वैसे ही रूट के अंदर एक्स होना चाहिए, है ना बच्चों। अगर x के अलावा कुछ और है, जैसे यहाँ पे cot x है, तो उसे t मान लेना चाहिए, है ना बच्चों। तो आप क्या बोलेंगे कि cot x is equal to u रखने पर t क्यों नहीं बच्चों, क्योंकि t पहले मान चुके हैं, फिर कंफ्यूजन होगा। एक बार t हमने रूट ऑफ cot x माना है, एक बार t अपन cot x मानेंगे तो कंफ्यूजन क्रिएट होगा। एक बार t मान चुके हैं, दोबारा u मानेंगे, तो cot x is equal to u रखने पर putting cot x is equal to u, तो अब यहाँ पे अपन वैल्यू पुट करने जा रहे हैं बच्चों, तो d y upon d x is equal to e power t और d upon d x root के अंदर बच्चों कॉट को क्या माना हमने, u मान लिया।
अब प्यारे बच्चों समस्या ये है कि यहाँ पे dx है और यहाँ पे u है। अगर यहाँ u है, फंक्शन u में है, तो अवकलन u के सापेक्ष होना चाहिए, मतलब du होना चाहिए। बच्चों अगर नहीं है तो मैंने बोला है बना लेना चाहिए, du कर दिया मैंने इसे, अब ये रूट u हो गया। अब इस du को बैलेंस करने के लिए du यहाँ लगा दिया और ये dx यहाँ लगा दिया। चाहो तो फिर से बोल दो बाय चैन रूल, है ना बच्चों, कि चैन रूल के हिसाब से अपन कर रहे हैं प्यारे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो लिखने की आवश्यकता नहीं है। तो is equal to e power x. अभी हमको फार्मूला पता है बच्चों कि d upon d x root of x is equal to क्या होता है, याद रखो इसको, one upon two root x. कैसे निकालते तो पता है, x power one upon two करके। तो बार बार x power one upon two करेंगे तो बहुत लेंदी क्वेश्चन होंगे, है ना बच्चों। और आगे अपन को ये सब डायरेक्ट ही करना है क्योंकि जब बहुत बड़े क्वेश्चन आने लग जाएंगे, इसलिए अभी से अपन प्रैक्टिस में डाल रहे हैं। तो प्यारे बच्चों अगर root x one upon two root x होता है तो रूट you क्या होगा, one upon two under root u होगा प्यारे प्यारे बच्चों। और ये ई पावर टी है, ई पावर टी है, मिस्टेक नहीं करना हमें। तो one upon two root u into d upon d x. अब ये u के स्थान पे क्या लिखेंगे बच्चों, u बराबर हमने क्या लिया था, cot x लिया था, यहाँ लिखेंगे since u is equal to cot x, ठीक है। तो अब आगे बढ़ जाते हैं। तो dy upon d x is equal to d y upon d x is equal to e power t one upon two under root u into, प्यारे प्यारे बच्चों cot x का अवकलन क्या होगा, cot x का अवकलन क्या होगा। तो यहाँ पे अपन लिखते हैं, यहाँ बोलेंगे since d upon d x cot x is equal to होता है माइनस का cosec square x। अब ये सिंपल मिल गया, x के स्थान पे x मिल जाए वहां से कहानी खत्म। तो अब d upon d x cot x equal to minus cosec square x होता है, तो यहाँ पे माइनस का cosec square x लगा दिया। अब केवल सिंप्लीफिकेशन करना है प्यारे बच्चों, तो d y upon d x is equal to e power e power t, है ना, ई पावर टी ऐसा कर सकते हैं कि माइनस ये वाला माइनस कर दिया है ना, ये माइनस तो बाहर ही आएगा, तो माइनस कर दिया और ई पावर टी और कॉसेक स्क्वायर एक्स अपॉन में टू अंडर रूट you. अब सबकी वैल्यू लास्ट में पुट कर सकते हैं। आप यहाँ भी कर सकते थे, मैंने थोड़ा सा डायरेक्ट नहीं किया ताकि सबको समझ में आ जाए। तो यहाँ पे हम बोलेंगे सिंस हमें पता है कि t is equal to है अंडर रूट कॉट एक्स और u is equal to है कॉट एक्स, तो वैल्यू लिखा जाए तो d y upon d x is equal to प्यारे बच्चों ई पावर टी है, माइनस है ई पावर टी मतलब e power root of cot x, और फिर है Cosec square x upon two है तो टू, रूट है तो रूट, you है बच्चों क्या, कॉट एक्स। तो ये हमारा आंसर हो गया। आंसर ज़रूर चेक कर लें, मैच करना चाहिए ये आंसर, है ना। इन आंसरों में सिंप्लीफिकेशन ज़्यादा नहीं है तो इसलिए ये आंसर सारे मैच होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का सेकंड है बच्चों, चेक कर लें। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का second, minus cosec square x upon two root cot x into e power root cot x, बिल्कुल राइट आंसर है। तो अभी अपन डायरेक्ट वाला मेथड भी देखें, क्योंकि मैंने बोला है आपको डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों करते चलना है प्यारे प्यारे बच्चों। अभी आगे मैं बहुत सारे क्वेश्चन को इनडायरेक्ट ही करूंगा, लेकिन आप अपने नोट्स में दोनों मेथड करोगे। हार्ड वर्क करो बच्चों, मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर आप हार्ड वर्क करोगे, अगर आपको लंबा चलना है तो आपको हार्ड वर्क करते हुए धीमा चलना होगा, है ना। अफ्रीका में एक कहावत है बच्चों, अफ्रीका के लोग कहते हैं कि अगर आप अगर आप तेज चलना चाहते हो, छोटा दायरा तय करना चाहते हो, तो आप अकेले चलो, है ना। मतलब जब आप अकेले चलोगे तो आप तेज चलोगे, लेकिन ये किसके लिए है बच्चों, ये छोटे छोटे लक्ष्यों के लिए है, ये आपकी हर दिन की ज़िंदगी के लिए है। लेकिन जो पूरा प्रोसेस है बच्चों, है ना, अफ्रीकन लोग कहते हैं जो पूरा प्रोसेस है, अगर आप लंबे समय तक चलना चाहते हो, अगर आप लंबी यात्रा तय करना चाहते हो तो धीमा चलो, है ना, तब जाके आप कंटिन्यूसली वहाँ पहुँच पाओ। धीमा चलने का मतलब है कि कुछ लोगों को साथ लेकर चलो, अकेले मत चलो। अकेले नहीं चलोगे तो ऑटोमेटिक आप धीमा चलोगे, सिंपल सी बात है। तो इसीलिए बच्चों मैं ये नहीं कह रहा कि आप स्लो चलो, आप अपने छोटे छोटे टारगेट जो दिन के बनाते हो कि आज मुझे मैथमेटिक्स इतना करना है, फिजिक्स इतना करना है, केमिस्ट्री इतना करना है, तो ये आपका आज का टारगेट है, तो उसे आज को आप आज की टाइम लिमिट में कंप्लीट करना है एक अभियान बना के। अगर हर दिन बच्चों इसी तरीके से आप अभियान बना बना के हर दिन अपना पूरा करते गए तो आपका जो पूरा वर्ष है, पूरा ट्वेल्थ है, वो खुशियों के रंगों से रंग जाएगा, ठीक है ना। अगर आप ये सोचो कि यार बीस चैप्टर ये, बीस चैप्टर वो, बीस चैप्टर ये और छः महीने का टाइम कैसे हो पाएगा, या फिर कुछ लोग बोले हो जाएगा, जब आप इतना लंबा छः महीने बाद का क्यों सोचते हो यार, पता नहीं। आपको सिर्फ आज की प्लानिंग करनी है कि आज मुझे इतना पढ़ना है, है ना। एक टाइम टेबल होता है कि अगर मैं इतना इतना पढ़ूंगा तो मेरा सिलेबस पूरा हो जाएगा, तो आज मुझे इतना ख़त्म करना है। तो बच्चों यो तो ख़त्म करना सीखो, दिन पूरा करना सीख गए ना तो जीवन पूरा हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए अपन आराम से अभी फ़िलहाल इसलिए आराम से कर कह रहा हूँ क्योंकि ये कॉन्सेप्ट क्लियर करने का टाइम है, डिफ्रेंसिएशन को आत्मा से फील करने का टाइम है। अगर आपको फील हो रहा है, मज़ा आ रहा है तो बहुत बढ़िया प्यारे बच्चों। तो फिर आगे बढ़ते हैं, डायरेक्ट करते हैं इसे, आपको भी करना है direct. D upon d x e power root of cot x is equal to, प्यारे बच्चों हमें पता है, हमें पता है since we know that d upon d x root x होता है one upon two root x, है ना। तो अब ये सॉरी किसकी है, ई पावर एक्स का देखना है। ई पावर एक्स पहला कौन सा है, पहला हमें पकड़ना है ना, पहला ई है, तो ई का फार्मूला होता है e power x is equal to होता है ई पावर एक्स, है ना बच्चों। तो ई पावर एक्स होता है लेकिन x के स्थान पे कुछ और है, तो जो x के स्थान पे है उसे x ही देखें हम, है ना। डायरेक्ट वाला तरीका अपना यही था, जो x के स्थान पे है उसे x ही देखें हम। तो अपन अब ये समझें कि ये e power x लिखा हुआ है, है ना बच्चों, और e power x का डिफरेंशिएशन होता है e power x। X मतलब क्या, x मतलब रूट ऑफ कॉट x प्यारे प्यारे बच्चों। अब जो x के स्थान पे होता है उसका हम फिर से अवकलन कर देते हैं, कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? कोई दिक्कत नहीं होगी। तो is equal to e power root of cot x. अब रूट मिल गया है ना बच्चों। अब हमको पता है कि d upon d x root x का differentiation one upon two root x होता है। तो अब यहाँ पे रूट के अंदर x होना चाहिए लेकिन नहीं है, कुछ और है, तो x ही समझें, ये समझें कि इसके अंदर x ही है। तो रूट x का differentiation one upon two root x के स्थान पे क्या है बच्चों, कॉट x है। अब जो x के स्थान पे होता है उसका हम फिर से अवकलन करते हैं, ये तो मैं आपको बार बार बता ही रहा हूँ। तो is equal to e power root of cot x हो गया, अपॉन में टू रूट कॉट एक्स हो गया, और x के स्थान पे इस बार क्या था, केवल कॉट x था ना, रूट एक्स, x के स्थान पे कॉट x, तो रूट एक्स का one upon two root x, x के स्थान पे कॉट x, तो जो x के स्थान पे था उसका फिर से अवकलन हो गया। कॉट x का अवकलन प्यारे बच्चों माइनस का कॉसेक स्क्वायर एक्स, अरेंज कर लो, हमारा आंसर आ गया। तो बच्चों परेशान नहीं होना है, डायरेक्ट ही करना है। वैसे हमें अब तो डायरेक्ट ही करना है, तो अब डायरेक्ट वाली मेथड पे और फोकस करो, क्योंकि आगे अपन को ये T U V W X Y Z नहीं मानने, आगे बड़े बड़े क्वेश्चन मिलेंगे, वहाँ हमको डायरेक्ट करना पड़ेगा प्यारे प्यारे बच्चों। इसीलिए मैं आपको दोनों मेथड कराता चल रहा हूँ। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में, अब तो बाकी सब बन जाएंगे, फिफ्थ का फिफ्थ अपन देख लेते हैं बच्चों। फिफ्थ का फिफ्थ है रूट ऑफ साइन एक्स, है ना, root of sine x upon sine of root x, upon sine of root x. अब ये तो बच्चों अंश बटे हर, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर का क्वेश्चन है, मतलब ए अपॉन बी का रूल लगेगा। तो हल करके सबसे पहला काम तो वही कर लें, हल करके बोलेंगे बोलेंगे कि माना let y is equal to root of sine x upon sine of root x. Direct वाला मेथड बच्चों मैं इन्हीं क्वेश्चनों के लिए करा रहा हूँ, क्योंकि जब आप टी रूल से पहले कोई और रूल लगा दोगे, टी रूल से पहले कोई और रूल लगा दोगे तो फिर टी रूल लगाते तो बनेगा लेकिन लिखते नहीं बनता। फिर कहाँ पे लिखें टी लेने पर, कहाँ पे लिखें यू लेने पर, क्योंकि एक ही साथ टी मानना पड़ेगा, एक ही साथ यू मानना पड़ेगा। कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डायरेक्ट हमको आना चाहिए। तो प्यारे बच्चों पहला काम है माना y is equal to root of sine x upon sine of root x। तो अपन लिखेंगे दोनों पक्षों का, है ना, दोनों पक्षों का दोनों पक्षों का x के सापेक्ष x के सापेक्ष अवकलन करने पर, differentiating both side with respect to x। तो y का differentiation dy upon d x is equal to d upon d x root of sine x upon sine of root x। प्यारे प्यारे बच्चों d upon d x root of sine x upon sine of root x। तो अब आगे बढ़ाते हैं। अभी देखो अपन ने t क्यों नहीं माना, t अभी अपन नहीं मान सकते, पहले अपन a upon B solve करें, अंश बटे हर सॉल्व करें। तो यहाँ पे लिखेंगे कि since we know that d upon d x a upon b होता है हर से स्टार्ट, डिनोमिनेटर से स्टार्ट, तो b d upon d x a और minus a d upon d x b upon b का स्क्वायर। कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? तो अभी अपन क्या लिखेंगे, अंश बटे हर, है ना। स्टार्ट करेंगे साइन ऑफ रूट एक्स से, तो साइन ऑफ रूट एक्स और फिर d upon d x root of sine x और फिर माइनस, तो रूट ऑफ साइन एक्स और d upon d x sine of root x. Upon में करेंगे बच्चों <clears throat> तो हो जाएगा <clears throat> साइन ऑफ रूट एक्स का होल स्क्वायर। <clears throat> ये अपन ने फार्मूला लगाया। तो यहाँ से अब d y upon d x is equal to, अब देखो, अब आपको मानना है तो मानो, नहीं मानना है तो डायरेक्ट करो। डायरेक्ट करने के लिए जैसे रूट ऑफ साइन एक्स है तो पहले रूट एक्स का लगाएंगे, फिर साइन एक्स का अवकलन करेंगे। साइन ऑफ रूट एक्स है, अगर मानना है तो क्या करोगे, साइन एक्स को टी मानो। बहुत झंझट है बच्चों मानने में। अब तो देखो एग्जाम्पल में भी इस तरीके वाले क्वेश्चंस को डायरेक्ट ही किया होगा। अच्छा डायरेक्ट नहीं किया है, एग्जाम्पल में भी माना है, मतलब इस एक्सरसाइज में अपन को डायरेक्ट नहीं करना है, ये एक्सरसाइज बे में भी बताया जा रहा है, एग्जाम्पल में बोला जा रहा है। इसलिए कहता हूँ बच्चों दोनों मेथड करेंगे अपन, डायरेक्ट भी सीखेंगे और इनडायरेक्ट भी सीखेंगे। तो पहले अपन टी और यू मान के चलते हैं, फिर आगे देखा जाएगा। ठीक है बच्चों। तो अभी देखो, तो अभी अपन को क्या क्या दिक्कत है, कहाँ कहाँ डी अपॉन डी एक्स लगा हुआ है बच्चों। यहाँ डी अपॉन डी एक्स लगा हुआ है और यहाँ डी अपॉन डी एक्स लगा हुआ है। हमें पता है रूट एक्स का अवकलन होता है, x के स्थान पे कुछ और है तो x के स्थान पे जो है उसे t मानो, तो बोलेंगे sine x is equal to t एवं अभी कुछ और मानना है बच्चों, sine x equal to t मान लिया। अब यहाँ d upon D x लिखा है लेकिन साइन के बाद x होता है, है ना, साइन x है क्या, साइन रूट x, तो जो भी x के स्थान पे उसे t मानते हैं, तो यहाँ पे बोलेंगे root x is equal to u रखने पर, एक को t मान लिया एक को u मान लिया। कोई दिक्कत बच्चों? बस हमें वहाँ देखना है जहाँ पे डिफ्रेंसिएशन हो रहा है। इसका तो अवकलन होना नहीं है, इसका अवकलन होना नहीं है, इसका होना है तो रूट ऑफ साइन एक्स है, लेकिन फार्मूला रूट एक्स का होता है, मतलब x के स्थान पे साइन एक्स है, तो जो भी x के स्थान पे होता है उसे हमने t मान लिया। अब यहाँ पे साइन रूट एक्स का हो रहा है, साइन एक्स होता है फार्मूला, तो x के स्थान पे रूट एक्स है, तो रूट एक्स को अपन ने क्या मान लिया बच्चों, u मान लिया। ठीक है, अब यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं तो is equal to ये हो जाएगा साइन ऑफ रूट एक्स और फिर d upon d x, d upon d x root t, क्योंकि साइन एक्स को हमने t माना है, फिर माइनस तो माइनस, फिर रूट ऑफ साइन एक्स, इसको बच्चों रूट ऑफ साइन एक्स ही करेंगे हम, केवल वहां पे माने वहां पे माने जहां पे अवकलन हो रहा है, यहां मानने से क्या आवश्यकता है। आप चाहो तो रूट टी कर सकते हो, लेकिन कोई फायदा नहीं है, इसका तो कुछ होना नहीं है, डिफ्रेंसिएशन होना नहीं है, तो जहां अवकलन हो केवल वहीं पे माने। इसीलिए बोल रहा था कि इस टाइप के जो क्वेश्चन हैं यहाँ पे बच्चों हमें डायरेक्ट अप्रोच करनी चाहिए, लेकिन चूंकि बुक की डिमांड ऐसी है तो अपन ऐसा कर रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे साइन एक्स लिख दिया, अब डी अपॉन डी एक्स है तो डी अपॉन डी एक्स लगा दिया, और फिर बच्चों साइन है तो साइन कर दिया, और रूट एक्स को यू माना है तो यू कर दिया, और अपॉन में प्यारे बच्चों साइन ऑफ रूट एक्स का स्क्वायर। कोई दिक्कत बच्चों को हो तो बच्चे बताएं, कोई दिक्कत बच्चों को नहीं है तो अभी देखो प्यारे बच्चों अभी अपन क्या करने वाले हैं। तो यहाँ पे तो है d y upon d x, तो d y upon d x is equal to, प्यारे प्यारे बच्चों इसको तो आप चुपचाप उतारोगे क्योंकि इसका डिफ्रेंसिएशन नहीं हो रहा है। अब d upon बच्चों यहाँ t है तो यहाँ dt होना चाहिए, नहीं है तो dt कर देते हैं। अब ये हो गया रूट टी, अब dt को बैलेंस करने के लिए dt upon d x कर दिया है ना बच्चों, माइनस है तो माइनस लगा दिया, फिर रूट ऑफ साइन एक्स को चुपचाप उतार दिया, d upon बच्चों यहाँ u है तो यहाँ dx नहीं du होना चाहिए, और फिर ये हो गया बच्चों साइन u, इस du को बैलेंस करने के लिए कर दिया हमने du upon d x कर दिया। अपॉन में प्यारे बच्चों यहाँ पे साइन ऑफ रूट एक्स का होल स्क्वायर कर दिया।
कोई दिक्कत प्यारे प्यारे बच्चों को? अब आगे बढ़ जाते हैं, तो फिर d y upon d x is equal to, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है बच्चों साइन ऑफ रूट एक्स। अब रूट टी का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, one upon two under root t होगा, है ना बच्चों। और फिर d upon d x, t की वैल्यू क्या है, t की वैल्यू पुट करो बच्चों। t हमने माना है किसको, साइन एक्स को t माना है, तो t के स्थान पे साइन एक्स कर देते हैं। फिर माइनस तो minus root of sine x है ये बच्चों। साइन you का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, हो जाएगा कॉस you into फिर d upon d x, इस u की वैल्यू पुट करें बच्चों। u हमने क्या माना था, u हमने माना है रूट एक्स को। कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? अपॉन में साइन ऑफ रूट एक्स का स्क्वायर आराम से बैठा हुआ है, ऊपर वाले बहुत काम कर रहे हैं, इसे कोई काम नहीं है, आराम से बैठा हुआ है। अब बच्चों जितने फार्मूले आपने लगाए वो सब लिखो। पहला तो आपने यहाँ पे लगाया था चैन रूल, आपने नहीं लिखा था, आपको ये वहीं लिखना है कि d y upon d x equal to d y upon d t और d t upon d x, d y upon d t और d t upon d x प्यारे प्यारे बच्चों। फिर यहाँ पे क्या कर सकते हैं और क्या लगा, d y upon d x लगा, आ, किसका डिफ्रेंसिएशन, रूट एक्स का लगा, root x is equal to one upon two root x होता है, तो उसी के हिसाब से root t is equal to one upon two root t हो गया। और d upon d x, d upon d x sine x is equal to होता है बच्चों कॉस एक्स, तो d upon d u sine u हो गया कॉस you. अब डिफ्रेंसिएशन थोड़ा सा और बचा है बच्चों, ये एक बार d upon D x लगा है, यहाँ d upon D x लगा है। जब तक d upon d x question में बचा है तब तक अभी डिफ्रेंसिएशन कंप्लीट नहीं हुआ प्यारे बच्चों। तो अभी अपन फिर से बोलेंगे कि सिंस we know that, कुछ फार्मूले पहले लिख दूं, d upon d x sine x is equal to again cos x होगा, है ना बच्चों, और d upon d x root of x is equal to one upon two root x हमें फिर से करना पड़ेगा। तो प्यारे बच्चों d y upon d x is equal to यहाँ पे है sine of root x upon, simplify भी करते चलें क्या, टू रूट एक्स, या फिर एक बार लिख रहे हैं ठीक कर लेते हैं, sine of root x upon, इसके अपॉन में क्या आ जाएगा, टू रूट टी आ जाएगा, इंटू साइन एक्स का अवकलन हो जाएगा बच्चों कॉस एक्स माइनस, वहाँ पे क्या है माइनस, ये रूट ऑफ साइन x है, रूट ऑफ बच्चों साइन एक्स है। अब ये बच्चों यहाँ पे कॉस you है, रूट एक्स का अवकलन one upon two root x upon में बच्चों साइन ऑफ रूट एक्स चुपचाप से आराम कर रहा है। ठीक है बच्चों, तो अब अपन सारी वैल्यूज पुट कर देते हैं u की, t की, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो d y upon d x is equal to, ये है हमारा sine of root x, cos को चाहो तो पहले कर लो, है ना, cos x into sine of root x upon two root t किसको माना हमने, हमने t माना बच्चों साइन एक्स को, t माना हमने साइन एक्स को, माइनस तो माइनस रूट ऑफ, है ना, root of sine x into cos u है, तो कॉस you क्या है बच्चों, रूट एक्स था, और फिर अपॉन में टू अंडर रूट एक्स है, फिर पूरा डिवाइड किया हमने तो अपॉन में साइन ऑफ रूट एक्स का होल स्क्वायर। चाहो तो यहाँ लिख सकते हो कि since t is equal to sine x और u is equal to root x, ये हमारा आंसर होगा। या फिर और सिंप्लीफाई किया होगा तो अपन भी और सिंप्लीफाई कर देंगे। फिफ्थ का फिफ्थ प्यारे प्यारे बच्चों क्या आता है, सेम आंसर आ रहा है मेरे हिसाब से, वन अपॉन वन अपॉन, ठीक है, है ना। अच्छा, इन्होंने क्या किया है कि थोड़ा सा चेंज ये किया है कि इस टू को बाहर निकाल के नीचे कर दिया है, तो अपन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है बच्चों, अपन भी बिल्कुल राइट ट्रैक में, अपना भी आंसर सही आया, बिल्कुल सेम टू सेम आ रहा है, बस थोड़ा सा इन्होंने अलग तरीके से लिखा है इसको, तो अपन भी इसको अलग तरीके से लिख लेंगे। तो प्यारे प्यारे बच्चों इन्होंने क्या किया है, d y upon d x, वैसे इतने में कोई नंबर आपका नहीं काटेगा, फिर भी कर लो, वन अपॉन टू यहाँ भी है, वन अपॉन टू यहाँ भी है, तो दोनों से इन्होंने वन अपॉन टू कॉमन निकाल लिया, है ना। अब इन्होंने कुछ इस तरीके से लिखा है इसको कि यहाँ पे, चलो अगली बार कर देंगे, cos x into sine of root x upon root of sine x और माइनस यहाँ पे रूट ऑफ साइन एक्स और cos of root x upon बच्चों रूट एक्स, फिर पूरा अपॉन में क्या है, साइन साइन थीटा का जो होल स्क्वायर होता है बच्चों उसे अपन साइन स्क्वायर थीटा कहते हैं, थीटा पे स्क्वायर का कोई मतलब नहीं। तो बच्चों साइन रूट एक्स का स्क्वायर होगा तो इसे अपन साइन स्क्वायर रूट एक्स कह सकेंगे। ठीक है बच्चों, तो अब क्या किया गया प्यारे बच्चों, ये जो टू है इसको अपॉन में ला लिया गया है ना, ये वन अपॉन टू है, नीचे आएगा तो पलट जाएगा, तो two upon two upon one हो जाएगा, है ना। तो टू अपॉन वन लिखो चाहे टू लिखो, तो बस वही इस वन अपॉन टू को नीचे लाया गया। तो बच्चों क्या हो गया, d y upon d x, one upon two नीचे गया तो टू अपॉन वन हो गया, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे बचा बच्चों cos x into sine of root x upon root of sine x, है ना, और फिर minus root of sine x, और फिर बच्चों cos of root x upon root x पूरे अपॉन में। अब ये वन अपॉन टू यहाँ गया तो टू अपॉन वन हो गया, टू अपॉन वन को अपन टू कर सकते हैं, और ये हो गया sine square root of x. यहीं पे आंसर बोल दो, ख़त्म कहानी करो। अब बच्चों डायरेक्ट करते हैं। अब मेरा मुझे नहीं पता मेरा डी एस एल आर कितने मिनट शूट कर चुका है, फिर से मैं मोबाइल लेके नहीं आया बच्चों, क्योंकि मोबाइल में ऑलरेडी जो है तो एक हमारा जो वीडियो है वो कंपोज हो रहा है प्यारे प्यारे बच्चों। तो अभी अपन देखेंगे, क्या देखेंगे कि डायरेक्ट इसे हम कैसे करेंगे। तो इसे करेंगे अपन direct d upon d x, है ना, डायरेक्ट करेंगे अपन d upon D x. कहाँ गया क्वेश्चन, कौन सा था क्वेश्चन नंबर हमारा फिफ्थ है, फिफ्थ का फिफ्थ है। तो d upon d x root of sine x upon root of sine x upon sine of root x. तो डायरेक्ट कहने का मतलब डायरेक्ट यहाँ पे तो करना पड़ेगा, यहाँ पे तो लगाना पड़ेगा फार्मूला। पहले अंश बटे हर लगाओ, तो यहाँ शुरुआत करेंगे, हर गुणे साइन रूट एक्स अंश का अपकलन, तो d upon d x root of sine x, अब माइनस अंश गुणे तो रूट ऑफ साइन एक्स हर का अपकलन, तो d upon d x sine of root x का डिफ्रेंसिएशन अपॉन बच्चों क्या हो जाएगा साइन ऑफ रूट एक्स का होल स्क्वायर। अब बस जहाँ साइन ऑफ रूट एक्स को चुपचाप उतारेंगे क्योंकि यहाँ डी अपॉन डी एक्स नहीं लगा। अब बच्चों रूट एक्स का अपकलन होता है लेकिन रूट साइन एक्स है, तो रूट का अपकलन one upon two root x के स्थान पे क्या है साइन एक्स, साइन एक्स कर दिया। अब जो एक्स के स्थान पे होता है उसका फिर से अपकलन कर देते हैं, ठीक है बच्चों, और minus root of sine x को चुपचाप उतार लिया। अब बच्चों साइन एक्स का अवकलन होता है लेकिन एक्स के स्थान पे रूट एक्स है तो उसे अपन एक्स ही मानेंगे, तो साइन एक्स का क्या होता है बच्चों कॉस एक्स होता है, एक्स के स्थान पे रूट एक्स है। अब जो भी एक्स के स्थान पे होता है उसका फिर से अपकलन कर देते हैं, तो अपॉन में बच्चों क्या हो जाएगा साइन ऑफ रूट एक्स का होल स्क्वायर कर देंगे। यहाँ तक कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? डायरेक्ट जैसे अपन एक एक का करते थे अब दो का एक साथ करना पड़ रहा है।